कहां गायब हो गए Pooja Khedkar के मां बाप? Pooja Khedkar की मां पर दबंगई का आरोप। Pooja Khedkar के घरों पर लटके ताले। Khedkar परिवार के हैं फोन बंद। 2018 में एक Marathi thriller film Mulshi pattern आई थी। फिल्म की कहानी किसानों पर अत्याचार कर जमीन हथियाने की है। ये फिल्मी कहानी Pune के मुलशी तहसील की थी। 11 जुलाई को मुलशी का एक वीडियो वायरल हुआ। उसमें एक महिला हाथ में पिस्टल लिए बाउंसर्स के साथ किसान को धमका रही है और जमीन छोड़ने के दबाव को बना रही है। ये दोनों कहानियां बिल्कुल एक जैसी हैं। अंतर सिर्फ इतना ही है कि एक रील है जबकि दूसरी रियल। किसान को धमका रही महिला trainee IAS अफसर Pooja Khedkar की मां और रिटायर्ड आईएएस अफसर दिलीप Khedkar की पत्नी Manorama है। एक साल पुराने इस वीडियो ने उनकी मुश्किल बढ़ा दी है। Pune पुलिस ने मामले में एफआईआर दर्ज कर ली है। सोचने वाली बात यह है कि इतना दबंग परिवार, जहां गांव के लोगों ने मां पर फसल चलाने का आरोप लगाया है और दूसरी तरफ बेटी जो Pune में स्वतंत्र कार्यालय की मांग करने वाली, वीआईपी नंबर प्लेट वाली ऑडी पर लाल और नीली बत्ती लगाकर घूमने वाली trainee IAS officer Pooja Khedkar का परिवार अब गायब है। मामले में क्या विवाद बढ़ गया है, चलिए विस्तार से समझते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV और मैं हूं आपके साथ पारुल त्रिपाठी। Maharashtra में Khedkar परिवार से जुड़ा विवाद बढ़ता जा रहा है। पीड़ित किसान की एफआईआर के बाद अब Pune ग्रामीण पुलिस Khedkar परिवार की तलाश कर रही है। Khedkar परिवार यानी दिलीप Khedkar और Manorama Khedkar. कुछ दिनों पहले Maharashtra की प्रोफेशनल IAS अफसर Pooja Khedkar की मां Manorama Khedkar का किसानों को पिस्टल से धमकाने का वीडियो वायरल हुआ था। जानकारी मिली है कि शिकायत के बाद उनका फोन बंद आ रहा है। सूत्रों के मुताबिक वह जांच में सहयोग नहीं कर रही हैं। पुलिस ने बानेर स्थित उनके बंगले का वीडियो भी लिया है। इस घर में फिलहाल कोई नहीं है। अब सवाल ये है कि Manorama Khedkar कहाँ है? उनकी तलाश में Pune पुलिस सर्च ऑपरेशन चला रही है। अगर Khedkar परिवार थाने में पेश नहीं होता है तो आगे का तलाशी अभियान चलाने के लिए जांच टीम गठित की जाएगी। पुलिस का कहना है कि आरोपी भाग रहे हैं, हम उनसे संपर्क करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उनसे संपर्क नहीं हो पा रहा है। पुलिस के अनुसार Khedkar परिवार के फोन बंद हैं। उनके आवास पर पहुंचने की भी कोशिश की गई, लेकिन वहां कोई उपलब्ध नहीं है। घरों पर ताला लगा हुआ है। लोकल क्राइम ब्रांच और लोकल पुलिस की कई टीमों के अधिकारी Pune और आसपास की जगहों पर उनकी तलाशी कर रहे हैं। अगर वह मिलते हैं तो हम उनसे पूछताछ करेंगे और आगे कार्रवाई करेंगे। लेकिन Pooja Khedkar के बाद सुर्खियों में आई उसकी मां। दरअसल पूजा की मां Manorama का एक वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें वो पिस्तौल से किसानों को धमकाती हुई नजर आ रही थी। घटना Pune के मुलशी तालुका के थंडवली गांव की है, जहां पूजा के पिता दिलीप खेडकर ने जमीन खरीदी थी। पूजा की मां और पिता पर इसी मामले पर केस दर्ज है। स्थानीय लोगों का आरोप है कि खेडकर परिवार ने बाउंसर की मदद से पड़ोसी किसानों की जमीन पर कब्जा करने की कोशिश की और उनको धमकाया। किसान कुलदीप पालसर ने दावा किया कि Manorama जबरदस्ती उनकी जमीन हड़पने की कोशिश कर रही हैं। वीडियो के वायरल होने के बाद 13 जुलाई को पूजा की मां Manorama और पिता दिलीप समेत सात लोगों के खिलाफ पोर्ट पुलिस स्टेशन में केस दर्ज किया गया था। पुलिस ने बताया कि एफआईआर में आर्म्स एक्ट के चार्ज भी शामिल किए गए थे। हालांकि Pune पुलिस के सुपरिंटेंडेंट पंकज देशमुख ने 12 जुलाई को बताया था कि ये घटना पिछले साल 5 जून थंडवली गांव में हुई थी। तब किसानों की तरफ से शिकायत दर्ज करवाई गई थी, लेकिन शिकायत में पिस्तौल का जिक्र नहीं था। Pune पुलिस ने कहा, हम जांच कर रहे हैं कि Manorama के पास पिस्तौल का लाइसेंस है या नहीं। इसके साथ ही खेडकर परिवार ने किसानों पर आरोप लगाया है कि किसानों ने उनकी जमीन पर किया कब्जा। Khedkar परिवार ने Pune के मुलशी तहसील में 25 एकड़ जमीन खरीदी थी। हालांकि उन्होंने दावा किया कि इसके एक हिस्से पर किसानों ने कब्जा कर लिया था। इसके चलते Manorama अपने सिक्योरिटी गार्ड्स के साथ वहां पहुंची और किसानों को पिस्तौल दिखाकर धमकाया। वीडियो में सुना जा सकता है कि वो कह रही हैं कि जमीन उनके नाम पर है। Khedkar परिवार का ये कहना है, लेकिन वहीं ये भी आपको बता दें, कौन है आईएएस Pooja Khedkar, जिनके खुद के नाम है 17 करोड़ की संपत्ति। Pooja Khedkar 2023 बैच की आईएएस अधिकारी हैं। इन्होंने यूपीएससी परीक्षा में ऑल इंडिया रैंक 841 हासिल की। उनके पिता दिलीप Khedkar भी एक रिटायर्ड प्रशासनिक अधिकारी हैं। पूजा को परमानेंट नियुक्ति से पहले एक्सपीरियंस हासिल करने के लिए Pune डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर ऑफिस में बतौर असिस्टेंट कलेक्टर तैनात किया गया था, लेकिन इस दौरान वो सायरन और वीआईपी नंबर प्लेट वाली एक निजी ऑडी कार का उपयोग कर रही थी, जिसके चलते उनका Pune से वाशिम ट्रांसफर कर दिया गया था। Pooja Khedkar पर यूपीएससी सिलेक्शन में गड़बड़ी करने के भी आरोप लगे हैं। आरोप ये है कि केंद्र ने 11 जुलाई को विवादों में घिरी trainee IAS अधिकारी Pooja Khedkar की उम्मीदवारी को वेरीफाई करने के लिए सिंगल मेंबर कमेटी का गठन किया था। Pooja Khedkar पर आरोप है कि उन्होंने विकलांगता और ओबीसी आरक्षण कोटे का दुरुपयोग करके आईएएस में पद हासिल किया। आपको बता दें, पूजा ने मानसिक बीमारी होने का प्रमाण पत्र पेश किया था। पूजा को इस आधार पर विशेष रियायत मिली और वो आईएएस बन गई। अगर उन्हें ये रियायत नहीं मिलती तो उनके प्राप्त अंकों को देखते हुए उनका आईएएस बनना असंभव था।
जब Pooja Khedkar को आईएएस का पद मिला तो यूपीएससी ने उनकी मेडिकल जांच कराने का फैसला किया। पूजा ने छह बार मेडिकल जांच में शामिल होने से इनकार किया। सबसे पहले 22 अप्रैल 2022 को दिल्ली के एम्स अस्पताल में उनकी मेडिकल जांच कराने का फैसला किया गया, लेकिन उन्होंने कोविड पॉजिटिव होने का कारण बताते हुए न जाने से इनकार कर दिया। इसके बाद 26 मई 2022 को एम्स अस्पताल और 27 मई 2022 को दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल में कई बार बुलाए जाने के बावजूद पूजा जांच के लिए नहीं गई। इसके बाद 1 जुलाई को पूजा को फिर एम्स बुलाया गया, लेकिन वो नहीं गई। 26 अगस्त 2022 को Pooja Khedkar एम्स अस्पताल में मेडिकल जांच के लिए तैयार हुई। वहां उन्हें 2 सितंबर को एमआरआई जांच के लिए उपस्थित होने के लिए कहा गया। एम्स की ड्यूटी ऑफिसर ने कई बार बुलाया, लेकिन पूजा एमआरआई कराने नहीं गई। इसके बाद 25 नवंबर 2022 को जब पूजा से दोबारा पूछा गया तो उन्होंने फिर इनकार कर दिया। फिर वो एमआरआई सेंटर से रिपोर्ट लेकर आई और यूपीएससी को सौंप दी, लेकिन यूपीएससी ने इस पर आपत्ति जताई और Pooja Khedkar के चयन को केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकारी यानी कैट में चुनौती दी। इसके बाद 23 फरवरी 2023 को कैट ने Pooja Khedkar के खिलाफ फैसला सुनाया, लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि Pooja Khedkar द्वारा प्रस्तुत एमआरआई प्रमाण पत्र को स्वीकार कर लिया गया और उनकी नियुक्ति को वैध कर दिया गया, उन्हें आईएएस का दर्जा दे दिया गया। ये अभी भी स्पष्ट नहीं है। और साथ ही अब तो Pooja Khedkar अपने कारनामों के लिए सुर्खियों में बनी हुई हैं। आपको बता दें कि Pooja Khedkar OBC non creamy layer श्रेणी से आईएएस अधिकारी बनी। उनके पिता के चुनावी हलफनामे में उनकी आय और संपत्ति 40 करोड़ रुपए बताई गई है। ऐसी आय नॉन क्रीमी लेयर में कैसे आ सकती है, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल है। और Pooja Khedkar के खुद के नाम है 17 करोड़ की संपत्ति। चुनावी हलफनामे के मुताबिक Pooja Khedkar के पेरेंट्स के पास 110 एकड़ कृषि भूमि है, जो कि कृषि भूमि सीमा अधिनियम का उल्लंघन करती है। इसके अलावा 6 दुकानें, 7 फ्लैट, 900 ग्राम सोना, हीरे, 17 लाख की सोने की घड़ी, 4 कार हैं। इसके साथ ही 2 प्राइवेट कंपनियों और एक ऑटोमोबाइल फर्म में हिस्सेदारी भी है। खुद आईएएस Pooja Khedkar के पास 17 करोड़ रुपए की संपत्ति है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Pooja Khedkar अपनी पोस्टिंग के दौरान जिस ऑडी कार पर लाल नीली बत्ती और Maharashtra सरकार का स्टिकर लगाकर घूमती थी, उस पर छब्बीस हजार रुपए का जुर्माना बकाया है। 2022 से अब तक तेज गति से गाड़ी चलाने, सिग्नल तोड़ने और पुलिस के पूछने पर रुकने से इनकार करने जैसे ट्रैफिक रूल्स तोड़ने को लेकर ऑडी के 21 चालान पेंडिंग है। ऑडी कार एक प्राइवेट इंजीनियरिंग कंपनी के नाम पर रजिस्टर है। आरटीओ ने 11 जुलाई को इंजीनियरिंग कंपनी को नोटिस जारी किया है। नोटिस में कंपनी को जांच के लिए ऑडी कार को तुरंत आईटीओ में पेश करने के लिए कहा गया है। पूरी खबर से ये तो साफ होता है कि Pooja Khedkar बुरी तरह फंस चुकी हैं और परिवार भी अब छुपा फिर रहा है। इस खबर में बस इतना ही। और भी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए capital TV.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।